हमारी अमेजिंग आँखें इस खूबसूरत दुनिया को देखने में हमारी मदद करती हैं। लेकिन आओ आज देखते हैं कि हमारी आँखें कैसे दिखती हैं अंदर से, उसके पार्ट्स क्या क्या हैं और उनके फंक्शंस क्या क्या हैं। तो अगर मैं इस चेहरे को छुपा दूँ तो तुम्हें आँख कुछ ऐसी दिखने वाली है, एक बॉल के शेप में, और इसे हम बुलाते हैं आई बॉल। अब अगर इसे मैं साइड से देखूँ तो मुझे कुछ ऐसा दिखने वाला है आँख। हाँ, ये हो गया बॉल वाला पार्ट, ये हो गया कलर्ड वाला पार्ट, और इसके ऊपर आँख ये थोड़ी उभरी होती है बाहर के साइड में, थोड़ी कॉन्वेक्स शेप की होती है। अब मैंने इसे थोड़ा ट्रांसपेरेंट कर दिया है ताकि हमें इसके अंदर की चीजें दिख सकें। अब हम बात करते हैं इस कलर्ड वाले पोर्शन के बारे में। तो इसे हम बुलाते हैं आइरिस। तो जब भी तुम किसी की आँख के कलर के बारे में बात कर रहे हो ना, तो असल में तुम उसके आइरिस के कलर के बारे में बात कर रहे हो। अब अलग-अलग लोगों की आइरिस की कलर अलग-अलग होती है। अब ऐसा क्यों होता है यार? तो देखो, जब भी हमारी आँखों पे light पड़ रही होती है, व्हाइट light, तो ये जो आइरिस है ना, इसके अंदर एक पिगमेंट होता है जो कि light की एक पर्टिकुलर कलर को रिफ्लेक्ट करता है। अब इस आइरिस का पिगमेंट ये ग्रीन कलर की light को रिफ्लेक्ट करने वाला है और इसलिए हमें ये आइरिस ये ग्रीन कलर की दिखती है। अब अलग-अलग लोगों की आइरिस में जो पिगमेंट होता है ना, वो अलग-अलग कलर की light को रिफ्लेक्ट करता है। जैसे कि यहाँ देखो, मेरे दोस्त की आइरिस ये ब्राउन कलर की है, और ऐसा इसलिए क्योंकि इसकी आइरिस का पिगमेंट ये ब्राउन कलर को रिफ्लेक्ट कर रहा है और इसलिए हमें ये ब्राउन कलर की दिख रही है। अब इस आइरिस के बीच में तुम्हें एक ब्लैक कलर का स्पॉट दिख रहा होगा। अब सभी की आँखों में ये स्पॉट ये कॉमन होता है, तो इसे हम बुलाते हैं प्यूपिल। आओ इसे लिख लेते हैं। और ये एक छेद है, ये एक होल है जिसके थ्रू light एंटर कर सकती है हमारी आँखों के अंदर। देखो, जो भी light रेस आइरिस पे पड़ रही थी ना, वो या तो रिफ्लेक्ट हो जाएँगी या तो अब्जॉर्ब हो जाएँगी, लेकिन जो light रेस इस ब्लैक स्पॉट पे, इस छेद पे पड़ेंगी ना, वो अंदर चली जाएँगी कुछ ऐसे, और फिर ये अंदर जाके हमारी आँखों के अंदर इमेज बनाने वाली है बाहर की चीजों की, और इसी की मदद से हम बाहर की चीजों को देख पाते हैं। अब देखो, आइरिस का एक और इंपॉर्टेंट काम है कि वो इस छेद की साइज को कंट्रोल करता है, इस प्यूपिल की साइज को कंट्रोल करता है। देखो, जब बाहर दिन का टाइम हो रहा हो, दोपहर का टाइम मान लो, तो बहुत रोशनी होने वाली है, तो उस टाइम बहुत ही light रेस तुम्हारी आँखों के ऊपर पड़ने वाले हैं। अब अगर बहुत सारी light रेस तुम्हारी आँखों के अंदर एंटर कर गए तो वो आँखों के सेल्स को बर्न कर सकते हैं, उन्हें डैमेज पहुँचा सकते हैं। तो इसे बचाने के लिए आइरिस दिन के टाइम ये प्यूपिल को छोटा कर देता है, कुछ ऐसे, ताकि कम light रेस हमारी आँखों के अंदर जाएँ और फिर भी हम अच्छे से देख पाएँ बाहर की चीजों को। लेकिन शाम के समय जब बाहर की रोशनी बहुत ही कम हो, तब तो हमें ज्यादा रोशनी चाहिए होती है बाहर की चीजों को देखने के लिए, तो उस टाइम आइरिस इस छेद को, इस प्यूपिल को बड़ा कर देता है कुछ ऐसे, ताकि अब ज्यादा light रेस हमारी आँखों के अंदर जाएँ और हम बाहर की चीजों को क्लियरली देख पाएँ। तो यानी कि हमारी आइरिस ये खिड़की पे लगे हुए पर्दे की तरह काम करती है। जब बाहर दोपहर का समय हो तो तुम पर्दे को ऑलमोस्ट पूरा क्लोज कर देते हो ताकि बहुत ही कम light रेस अंदर आ पाए, और जब शाम का समय हो तो तुम पर्दे को ऑलमोस्ट पूरा खोल देते हो ताकि ज्यादा रोशनी अंदर आ पाए और तुम चीजों को देख पाओ। अब देखो, यही एक्सपेरिमेंट तुम खुद घर पे भी कर सकते हो। एक डार्क रूम में जाना और फिर शीशे के सामने खड़े होकर अपने प्यूपिल को देखना। देखो, इस समय तुम्हारी प्यूपिल ये बहुत ही बड़ी होगी, लेकिन जैसे ही तुम light को ऑन करोगे ना, तो वैसे ही तुम्हारी प्यूपिल ये छोटी होती चली जाएगी।
अब आओ बात करते हैं आई के कुछ और पार्ट्स के बारे में। उसके लिए मैं इस आयरिस को यहाँ पे छुपा देता हूँ। मैंने यहाँ पे आयरिस का क्रॉस सेक्शन बना दिया है। ये ग्रीन वाला पार्ट ये हो गया आयरिस, और ये बीच में जो होल है ये हो गया प्यूपिल। light इसके थ्रू एंटर करेगी और फिर ये मिलने वाली है इस कॉन्वेक्स शेप के लेंस से। ये हो गया हमारी आंखों का लेंस, आई लेंस। देखो इसका काम है कि इनकमिंग light रेस को फोकस कर देता है इस पीछे वाली सरफेस पे, और फिर यहाँ पे एक क्लियर इमेज बन जाती है। अब देखो ये जो ये बल्ज्ड पोर्शन है, उभरा हुआ पोर्शन, इसे हम बुलाते हैं कॉर्निया। इसे हम बुलाते हैं कॉर्निया। light रे जब हमारी आंखों पे पड़ती हैं तो सबसे पहले ये कॉर्निया से ही मिलती हैं, उसके बाद ये अंदर जाती हैं। अब देखो कॉर्निया और लेंस के बीच का पोर्शन ये भरा हुआ होता है वाटर से। वैसे 99.9% वाटर होता है, 0.1% कुछ विटामिन और प्रोटीन्स वगैरह होते हैं। और इस पोर्शन को हम बुलाते हैं aqueous humour. Aqueous humour, aqueous का मतलब हो गया वाटरी, क्योंकि ये मैक्सिमम वाटर कहीं तो बना हुआ है। अब देखो कॉर्निया और ये लेंस, ये दोनों ही कॉन्वेक्स शेप की हैं, तो ये दोनों मिलके हमारी आंखों की कन्वर्जिंग लेंस सिस्टम बनाती हैं। ये दोनों मिलके इनकमिंग रेस को कन्वर्ज करती हैं ताकि कि एक शार्प इमेज हमें इस पीछे वाले सरफेस पे मिल जाए। अब देखो मैक्सिमम रिफ्रैक्शन ये कॉर्निया पे ही होता है, क्योंकि जो light रेस एंटर कर रही है ना वो एयर से आ रही हैं और फिर कॉर्निया के बाद में वाटर का सिस्टम, तो यानी कि यहाँ पे maximum change in refractive index होता है और इसलिए light की मैक्सिमम बेंडिंग ये कॉर्निया के ऊपर ही होती है। उसके बाद light रेस प्यूपल के थ्रू लेंस पे हिट करती हैं। अब लेंस जो है ना ये हल्का एडजस्टमेंट प्रोवाइड करता है इन light रेस को, ताकि ये light रेस कंप्लीटली फोकस हो जाए इस पीछे वाले सरफेस के ऊपर ही और यहीं पे एक फोकस्ड इमेज हमें मिले। अब देखो इस पीछे वाले सरफेस को, इसे हम बुलाते हैं रेटिना। अब अगर इस रेटिना के ऊपर हमें एक फोकस इमेज मिले ना तो हम उसे क्लियरली देख पाएंगे, उसे क्लियरली रीड कर पाएंगे। लेकिन अगर एक फोकस इमेज नहीं मिल रही है तो हमें बाहर की चीजें धुंधली नजर आने वाली हैं। तो यानी कि रेटिना ये एक स्क्रीन की तरह काम करता है, एक पर्दे की तरह, जिसपे कि इमेज बन सके। अब देखो तुम ये सोच रहे होगे कि अगर इस पे इमेज बन जाए तो हम इसे कैसे देख पाते हैं। तो ऐसा इसलिए क्योंकि रेटिना जो है ना ये light सेंसिटिव सेल्स से बना हुआ है, यानी कि उस पर अगर इन सेल्स पे अगर light पड़े तो ये सेल्स एक्टिवेट हो जाते हैं, ये light को फिर इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट कर देते हैं। और फिर यहाँ पे क्या होता है, रेटिना पे कुछ नर्व्स होती हैं, ऑप्टिक नर्व्स, जो कि इन सिग्नल्स को, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को ले जाती हैं हमारे ब्रेन के पास, और हमारा ब्रेन ये कंस्ट्रक्ट कर लेता है कि ये इमेज कैसी होने वाली है और फिर हमें बताता है कि बाहर की दुनिया कैसी दिख रही है। तो इन नर्व्स को हम बुलाते हैं ऑप्टिक नर्व्स। आओ लिख लेते हैं यहाँ पे। अब देखो रेटिना और लेंस के बीच का जो पोर्शन है ये भरा हुआ होता है एक जेली लाइक मटेरियल से, इसे हम बुलाते हैं विट्रस ह्यूमर। विट्रस का मतलब हो गया ग्लासी। अब ये ग्लास की तरह कठोर तो नहीं बल्कि ग्लास की तरह ट्रांसपेरेंट जरूर है ताकि light इससे पास कर सके। अब देखो इसका फंक्शन ये होता है कि ये हमारी आई बॉल को सपोर्ट प्रोवाइड करे। अब अगर विट्रस ह्यूमर नहीं होता तो आई बॉल ये स्फेरिकल तो नहीं रह पाती, ये तो पिचक जाती ना। तो यहां हमारे पास हो गया एक्वस ह्यूमर जो कि वाटरी है और ये कॉर्निया और लेंस को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। और यहाँ पे विट्रस ह्यूमर ये, अ, जेली लाइक है और ये हमारे आई बॉल को सपोर्ट प्रोवाइड करता है।
अब आओ एक आखिरी चीज़ के बारे में बात करते हैं, इन फाइबर लाइक मटेरियल्स के बारे में जिन्होंने हमारे लेंस को पकड़ रखा है। इन्हें हम बुलाते हैं सीलरी मसल्स। अब देखो ये सीलरी मसल्स ये हमारे लेंस के शेप को बदल सकती हैं। तो हाँ, हमारा लेंस ये एक रिजिड मटेरियल का नहीं बना हुआ है, बल्कि ये एक जेली लाइक मटेरियल का बना हुआ है। और अगर तुम इसे पिचकाओगे ना तो ये पिचक जाने वाला है, और इसकी जो कर्व्ड पोर्शन है ना ये और ज़्यादा कर्व्ड हो जाने वाली है। और अगर तुम इसे खींचोगे तो ये एलोंगेट हो जाने वाला है और इसकी कर्वेचर ये पतली हो जाने वाली है। अब तुम सोच रहे हो कि यार इसका क्या फ़ायदा है? तो देखो हमारी आंखें अलग-अलग दूरी पर रखे हुए ऑब्जेक्ट्स पे फोकस कर सकती हैं, उनकी इमेज को सेम डिस्टेंस पे बना सकती हैं। अब ऐसा करने के लिए हमारे लेंस के पावर को चेंज होना पड़ेगा, और ऐसा करने के लिए हमें अपने लेंस के कर्वेचर को चेंज करना पड़ेगा, और वही करने में मदद करती है हमारी सीलरी मसल्स। अब आप इसे और थोड़ा डिटेल में समझते हैं। तो आप केवल फोकस करते हैं हमारे लेंस पे। अब मान लो कि तुम किसी दूर रखी हुई ऑब्जेक्ट को देख रहे हो, तो दूर रखा हुआ ऑब्जेक्ट है तो इसलिए उससे जो इनकमिंग रेस होंगी ना, इंसिडेंट रेस, ये ऑलमोस्ट पैरेलल होने वाली है। और क्योंकि तुम इसे क्लियरली देख पा रहे हो, इसका मतलब कि उसकी एक क्लियर इमेज, उसकी एक फोकस्ड इमेज ये लेंस बना दे रहा होगा यहाँ रेटिना के ऊपर। तो यानी कि ये लेंस इनकमिंग पैरेलल रेस को फोकस कर दे रहा है रेटिना के ऊपर, कुछ ऐसे। देखो ये होगी रे डायग्राम, पैरेलल रेस आ रही है और ये लेंस उसे फोकस कर दे रहा है रेटिना के ऊपर। अब देखो इस केस में लेंस इनकमिंग रेस को बहुत ही हल्का रिफ्रैक्ट कर रहा है, बहुत ही हल्का बेंड कर रहा है, कुछ 10 डिग्री का एंगल मान लो। यानी कि इस केस में required power of the lens ये थोड़ी कम होने वाली है। लेकिन अब अगर ऑब्जेक्ट ये तुम्हारी आंखों के पास आ जाए कहीं यहाँ पे, तो देखो इस केस में जो रेस आ रही होंगी ना तुम्हारी आंखों पे, ये तो डाइवर्जेंट रेस होने वाली है यार, ये तो पैरेलल नहीं होने वाली है। लेकिन देखो अगर अभी भी तुम पास रखी हुई ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख पा रहे हो, इसका मतलब इस ऑब्जेक्ट की भी इमेज बिल्कुल यहीं पे बन रही होगी। तो यानी कि रिफ्रैक्टेड रेस ये तो बिल्कुल ऐसे ही दिखने वाली है। लेकिन इस बार लेंस को, रेस को, इनकमिंग रेस को ज़्यादा बेंड करना पड़ेगा, ज़्यादा मोड़ना पड़ेगा, ताकि वो यहाँ रेटिना पे फोकस्ड हो पाए। देखो मैं यहाँ पर रे डायग्राम तुम्हें दिखाने वाला हूँ, तुम एक बार अमाउंट ऑफ बेंडिंग पे ही फोकस करना। तो यहाँ तुम देख सकते हो जब ऑब्जेक्ट पास में आ गया तो ये इंसिडेंट रेस ये डाइवर्जेंट थी और ये ऐसे चली जाती, लेकिन हमारे लेंस ने अब इन इनकमिंग रेस को इतना बेंड कर दिया है, ऑलमोस्ट 45 डिग्री से बेंड कर दिया है, ताकि ये यहाँ रेटिना पे फोकस हो पाए। तो यानी कि जब ऑब्जेक्ट पास में होता है तो लेंस को ज़्यादा बेंड करने की जरूरत पड़ती है, यानी कि ज़्यादा पावर रिक्वायर्ड है लेंस की। लेकिन जब ऑब्जेक्ट दूर रखा हो तो हमें लो पावर रिक्वायर्ड होती है, लो बेंडिंग रिक्वायर्ड होती है। तो देखो कैसे अलग-अलग दूरी पर रखे हुए ऑब्जेक्ट्स पे फोकस करने के लिए हमें अलग-अलग पावर की लेंस की रिक्वायरमेंट होती है। अब देखो यार हमारी आंखों में लेंस तो एक ही है, हम लेंस को तो बदल नहीं सकते हैं। तो हम क्या करते हैं कि लेंस के कर्वेचर को बदल देते हैं, इसे पतला और मोटा करते हैं डिपेंडिंग ऑन किस चीज़ पे हम फोकस कर रहे हैं। अगर हम किसी दूर की चीज़ पे फोकस कर रहे होते हैं तो हमें एक कम पावर की लेंस चाहिए होती है जो कि light रेस को कम बेंड करे। तो उस केस में हमारी सिलरी मसल्स ये रिलैक्स हो जाती हैं, ये हमारे लेंस को इलोंगेट कर देती हैं।
ताकि इसकी कर्वेचर ये कम हो जाए और ये light रेस को कम बेंड करे, इसकी पावर कम हो जाए। लेकिन जब हम पास की चीज़ों पर फोकस कर रहे होते हैं तो उस केस में हमें एक हाई पावर के लेंस की ज़रूरत होती है ताकि हम इन डाइवर्जेंट रेस को ज़्यादा बेंड कर पाएँ। तो उस केस में हमारी सीलरी मसल्स ये लेंस को पिचका देती है ताकि इसका कर्वेचर ये बड़ा हो जाए और उसके बाद ये ज़्यादा बेंड करने लगे, इसकी पावर बढ़ जाए। तो ऐसे ही सीलरी मसल हमारे आई लेंस के शेप को चेंज कर सकती है, इसके पावर को चेंज कर सकती है। तो सीलरी मसल के इसी पावर को हम बोलते हैं पावर ऑफ अकोमोडेशन। अब देखो आगे कुछ वीडियोस में हम इसके बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, तो अगर ये तुम्हें समझ में नहीं भी आया हो ना तो घबराने की कोई बात नहीं है। आओ वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं और इसे समराइज कर लेते हैं। तो इस वीडियो में हमने आई के अलग अलग पार्ट्स और उनके फंक्शंस के बारे में पढ़ा। सबसे पहले light जब हमारे आंखों में पड़ती है तो वो टच करती है कॉर्निया को। देखो कॉर्निया ये आंख के ऊपर ये उभरा हुआ पार्ट होता है और यहीं पे light रे का मैक्सिमम रिफ्रैक्शन होता है, मैक्सिमम बेंडिंग, क्योंकि यहीं पे मैक्सिमम मीडियम में चेंज आ रहा है। अब उसके बाद light जाती है एक्वस ह्यूमर में। अब ये मोस्टली वाटर का बना हुआ होता है और उसके बाद light एंटर करती है आंखों में प्यूपिल के थ्रू, ये ब्लैक वाला पोर्शन, और इस ब्लैक वाले पोर्शन के साइज को कंट्रोल करता है आयरिस। आयरिस हो गया आंखों का कलर्ड वाला पोर्शन। अब इसके बाद light रेस पास करती है लेंस के थ्रू। देखो लेंस का काम होता है light रेस को फाइन एडजस्टमेंट प्रोवाइड करना ताकि इमेज एग्जैक्टली रेटिना के ऊपर ही बन जाए। अब इसमें इसकी मदद करती है सिलरी मसल्स, जो कि इसके शेप को चेंज कर सकती हैं और इसलिए इसके पावर को भी चेंज कर सकती हैं। अब इसके बाद light रेस पास करती है विट्रस ह्यूमर के थ्रू। ये विट्रस ह्यूमर ये आई बॉल के शेप को मेंटेन करके रखता है। अब इसके बाद light रेस इमेज बना देती है हमारी रेटिना के ऊपर। रेटिना एक स्क्रीन की तरह काम करता है जिसपे कि इमेज जब बने तो हम उसे क्लियरली देख पाते हैं। देखो रेटिना बना होता है बहुत ही light सेंसिटिव सेल से, जिन्हें हम कहते हैं रॉड्स एंड कोन सेल। जब light इन पे पड़ती है तो ये एक्टिवेट हो जाते हैं और ये light को कन्वर्ट कर देते हैं इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में, और ये सिग्नल ऑप्टिकल नर्व्स के थ्रू हमारे ब्रेन तक पहुंच जाते हैं और फिर हम बाहर की दुनिया को देख पाते हैं।